नमस्कार, मैं बेनजीर हाशमी और आप देख रहे हैं Desh Rojana. बुलेटिन में खबरों की शुरुआत करेंगे कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ, फिर बात करेंगे हरियाणा की बड़ी और खास खबरों की। देश में विमानों में बम की धमकी का सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा। गुरुवार को भी इंडिगो, एयर इंडिया, विस्तारा और अकासा एयर की पिचासी फ्लाइट में बम की धमकी मिली। महाराष्ट्र में एमवीए के बीच सीट शेयरिंग का मामला फंसा। संजय राउत बोले, हम 100 सीटों पर लड़ेंगे। कांग्रेस बोली, आज या कल में होगा फैसला। सलमान खान को धमकी देने वाला आरोपी गिरफ्तार, पांच करोड़ की फिरौती मांगने के बाद मांगी थी माफी। झारखंड के जमशेदपुर में बेचता है सब्जी। सिरोही में ब्यावर पिंडवाड़ा हाईवे पर टायर फटने से हुआ बड़ा हादसा, कार नाले में जा गिरी, मां बेटी सहित पांच लोगों की हुई मौत। झारखंड उपचुनाव के लिए सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने गांडेय सीट से किया नामांकन दाखिल। आज सोने चांदी के दाम में गिरावट, सोना पाँच सौ इकतीस रुपये गिरकर अठहत्तर हजार एक सौ इकसठ पर आ पहुंचा, तो वहीं चांदी सत्तानवे हजार चार सौ बीस रुपये प्रति किलो बिक रही। शेयर बाजार में लगातार चौथे दिन भी गिरावट, सेंसेक्स 16 अंक गिरकर अस्सी हजार पैंसठ पर बंद, एफएमसीजी और IT share फिसले। तो ये थी दिन भर की ताज़ा सुर्खियां। आप बात करते हैं हरियाणा की बड़ी और खास खबरों की। हरियाणा विधानसभा चुनाव में बीजेपी की जीत के बाद कांग्रेस ने ईवीएम में गड़बड़ी को लेकर लगातार सवाल उठा रही है। इसे लेकर अब प्रदेश मंत्री अनिल विज ने कांग्रेस नेता भूपेंद्र हुड्डा को खरी सुनाई। दरअसल विज ने कहा कि आज हिंदुस्तान की जनता कांग्रेस नेताओं से ये जानना चाहती है कि जहां से कांग्रेस जीतती है वहां ईवीएम ठीक होती है। यदि ये जीत रहे हैं तो चुनाव आयोग या ईवीएम ठीक है। जहां जब भाजपा जीतती है यहां चुनाव आयोग पर सवाल उठने शुरू हो जाते हैं। आपको बता दें कि और तो और वे कोर्ट में भी जाने की बात कर रहे हैं। ईवीएम तो वही है जहां से उनके विधायक जीतते हैं, पहले उनकी जांच कराकर दोबारा चुनाव कराया जाए। वहीं हरियाणा में लगाए जा रहे समाधान शिविर पर सवाल उठाने के मामले में कैबिनेट मंत्री ने कहा कि यदि सरकार काम करे इन्हें तब तकलीफ होती है, यदि ना करे इन्हें तब भी परेशानी होती है। इनकी तकलीफें तो दूर हो नहीं सकती। हमने काम करना है और हमारे नए मुख्यमंत्री सभी समस्याओं का समाधान कर रहे हैं। चंडीगढ़ में हरियाणा भाजपा विधायक दल की बैठक होने वाली है। दरअसल बैठक में हरियाणा विधानसभा स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के नाम फाइनल किए जाएंगे। हालांकि चार नामों की चर्चा तेज है। दरअसल चंडीगढ़ स्थित बैठक में मुख्यमंत्री नायब सैनी के साथ साथ प्रदेश अध्यक्ष मोहन लाल भी मौजूद रहेंगे। सूत्रों का दावा है कि बैठक में विधानसभा स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के नामों को लेकर सहमति बन सकती है। सर्वसम्मानित से नाम तय किए जाने के बाद ही 25 अक्टूबर को विधानसभा सत्र के दौरान दोनों पदों का चुनाव की रस्में अदा की जाएंगी। साथ ही बताते चले कि घरौंडा से विधायक हरविंदर कल्याण का नाम स्पीकर के लिए लगभग तय माना जा रहा है। हालाँकि पूर्व मंत्री मूलचंद शर्मा का नाम भी चल रहा है। इस प्रकार डिप्टी स्पीकर के लिए यमुनानगर से विधायक घनश्याम दास अरोड़ा और जींद से विधायक कृष्ण मिड्डा के नाम की भी चर्चाएँ हैं। डिप्टी स्पीकर के लिए एक पंजाबी विधायक का नाम आना तय है, क्योंकि मंत्रिमंडल में पंजाबी समाज से केवल अनिल विज ही मंत्री हैं, जबकि इससे पहले पंजाबी समाज की सरकार में अधिक भागीदारी रही है। वहीं हरियाणा कांग्रेस के धड़े एक दूसरे पर ठीकरा फोड़ रहे हैं। हुड्डा खेमा इस बात को कमेटी के सामने मजबूती से रख रहा है कि कुमारी शैलजा ने चुनिंदा सीटों पर ही चुनाव प्रचार किया और लगातार टीवी चैनलों को दिए गए इंटरव्यू से कांग्रेस के खिलाफ माहौल बनाया। दरअसल विधानसभा चुनाव में हार के बाद कारणों को तराशने के लिए बनाई गई कांग्रेस की फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की प्रारंभिक रिपोर्ट तैयार हो गई है। शुरुआती रिपोर्ट में कमेटी ने हार के लिए हुड्डा शैलजा दोनों ही गुटों को जिम्मेदार ठहराया है। साथ ही संगठन की कमी भी हार का एक कारण रही है। हालाँकि अभी तक कमेटी ने फाइनल रिपोर्ट तैयार नहीं की है। फाइनल रिपोर्ट से पहले कमेटी हरियाणा के दिग्गज नेताओं के साथ भी बैठक करेगी। हरियाणा में पराली जलाने से बड़े प्रदूषण के कारण हेल्थ इमरजेंसी जैसे हालात बन रहे हैं। खासकर जीटी रोड बेल्ट के पानीपत, करनाल और कुरुक्षेत्र में हालत बिगड़ चुके हैं। अकेले कुरुक्षेत्र, करनाल और पानीपत में एक सौ अट्ठानवे जगह पर पराली जलाने के मामले सामने आए हैं, जबकि पूरे हरियाणा में ऐसे मामलों की संख्या 680 है। दरअसल बता दें कि कुरुक्षेत्र में कल 15 जगहों पर पराली जलाई गई। इसके अलावा इन शहरों में कई जगहों पर खुले में कूड़ा भी जलाया जा रहा है। एक दिन पहले 23 अक्टूबर को पानीपत में ए क्यू आई 500 से ऊपर पहुंच गया था। आज पानीपत में ए क्यू आई 450, कुरुक्षेत्र में 420 और करनाल में 402 चल रहा है। हालाँकि पानीपत में हवा चलने से प्रदूषण से राहत मिली है। रात को ए क्यू आई का वहीं रात को ए क्यू आई का लेवल 450 के बाद अब इनमें कमी आई है। बताते चले कि पानीपत के डीसी वीरेंद्र कुमार दहिया का कहना है कि प्रदूषण का स्तर एक सौ अट्ठावन है, जो पहले से सुधरा है। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ हरियाणा की खास खबरें। कल फिर होगी मुलाकात ऐसी ही खास खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।